Hello students, welcome back in HORT111 Fundamentals of Horticulture Lecture 15 Principles of Orchard Establishment। बाग स्थापन के जो सिद्धांत है उन पे आज अपने बात करेंगे कि बाग की स्थापना किस प्रकार से की जाती है, यानी कि ऑर्चार्ड का लेआउट किस प्रकार से किया जाता है, उसको अपने इस लेक्चर के अंदर कवर करेंगे। Let's start this topic. Orchard, orchard क्या होता है? ठीक है, पहले ये कई बार क्या होता है कि जब आ, अपने शॉर्ट नोट्स होते हैं या डेफिनेशन होती है उनमें कई बार ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि प्लांटेशंस क्या है, स्टेट क्या है, ऑर्चार्ड क्या होता है। तो ऑर्चार्ड क्या है? Orchard planting and orchard refers to the growing of fruit plants in a ordinary manner and maintaining them for gradual economic returns. Orchard क्या होता है कि आ, कह लो कि पौधों, फल वाले जो वृक्ष होते हैं उनको एक व्यवस्थित तरीके से लगाना, उनको संभालना, जिनसे कि उनसे इकोनॉमिक रिटर्न प्राप्त किया जा सके, आर्थिक जो रिटर्न है वो मिल सके, इस प्रकार से उनको मैनेज करना वो ऑर्चार्ड कहलाता है। एक गार्डन होता है, ठीक है, एक टर्म और भी होती है गार्डन। गार्डन जनरली जो उद्यान होते हैं एक जिनका लैंडस्केपिंग के अंदर मतलब लैंडस्केपिंग की हुई होती है उस क्षेत्र की, फूल वाले पौधे या ऑर्नामेंटल प्लांट्स लगे हुए रहते हैं, वो और गार्डन होता है। और ऑर्चार्ड जो भी फल वाला उद्यान होता है जहाँ पे फल वाले पौधे लगे हुए रहते हैं उन्हें ऑर्चार्ड कहती हैं। फिर नेक्स्ट टर्म होती है plantation. Plantation, plantation refers to a fairly large area with a particular type of fruit crop cultivated. Example mango plantation, apple plantation, coconut plantation etcetera. Plantation से रेफर है बहुत ही बड़े क्षेत्र के अंदर एक ही फसल को उगाया हुआ होना। जैसे मान लो कि आम की एक बड़ा सा बाग लगा हुआ है, ऑर्चार्ड लगा हुआ है, उसको भी आप प्लांटेशन कह सकते हो। भले ही वो टिम्बर क्रॉप्स की हो, मतलब जो लकड़ियाँ अपने जनरली फर्नीचर बनाने के लिए यूज़ करते हैं उनको उगाते हैं, जैसे पॉपुलर है या शीशम है, जहाँ आप ऐसे ही कोई पेड़ की खेती कर रहे हो वो भी आपकी प्लांटेशन कहलाएगी। ठीक है, मतलब एक ही फसल को लंबे क्षेत्र के ऊपर उगाया हुआ होना वो आपकी प्लांटेशन कहलाती है। ठीक है, और ऑर्चार्ड से मतलब है फल वाली फसलों को जो एक इस तरीके से उगाना कि उनसे आर्थिक रिटर्न प्राप्त किया जा सके, वो ऑर्चार्ड। फिर एक और टर्म होती है स्टेट। स्टेट क्या होता है? Estate refers to a large area more than thousand hectare of sole crop cultivation. This terminology was used in earlier days British Empire. Uh, example coffee estates and tea estates.
Estate जो है वो एक कह लो कि जब ब्रिटिश साम्राज्य था उस समय इस शब्द को ज़्यादातर यूज किया गया था, कॉफ़ी स्टेट के लिए या फिर टी स्टेट के रूप में। जैसे आसाम में बहुत बड़े बड़े क्षेत्र के ऊपर एक ही सोल क्रॉप लगी हुई रहती है, सिंगल क्रॉप लगी हुई रहती है, उनको उन्हें टी स्टेट कहा। मतलब एक ऐसी क्षेत्र जहाँ पे सिंगल फसल बहुत एक हज़ार हेक्टर एकड़ से भी सॉरी एक हज़ार एकड़ से भी ज़्यादा क्षेत्र के अंदर एक सिंगल फसल हो उसे स्टेट कहते हैं। ये टर्म ज़्यादातर जब ब्रिटिश साम्राज्य था उस समय यूज की जाती थी, जैसे कॉफ़ी स्टेट है, टी स्टेट है तब। फिर है प्रिपरेशन ऑफ लैंड, खेत की जो तैयारी। अब अपने को बाग लगाना है, ऑर्चार्ड लगाना है, उसके लिए खेत की तैयारी कैसे करनी है। The land should be cleared properly for free movement of man and machinery. जो लैंड है, ज़मीन है या भूमि है, उसको प्रॉपर तरीके से साफ करना है, जिससे कि जो इन, इंसान है या मानव है और जो मशीनरी है, मतलब बाग के अंदर जो काम करेंगी, वो आसानी से मूव कर सके, एक जगह से दूसरी जगह पे जा सके, ठीक है, उनको कोई अड़चन ना आए। All trees, shrubs and vines should be remove. जो भी उसके अंदर पेड़ हैं, झाड़ियाँ हैं, या फिर कोई छोटी छोटी क्रीपरी पेड़ है, वाइन्स लताएं हैं, उनको रिमूव कर देना चाहिए, उनको हटा देना चाहिए। मतलब आपका एक बाग लगा रहे हो, बाग के अंदर जो भी पुराने पहले से लगे हुए पेड़ पौधे या कोई भी झाड़ी या कुछ भी है, उसको आपको निकाल देना है, वहाँ से उसे साफ कर लेना है, जिससे कि जो मैन और मशीनरी है उसकी मूवमेंट फ्रीली हो सके। इसके अलावा the soil of the chosen area need to be fully prepared for growing fruit plants. जो भी आपने जिस भी साइट का चुनाव किया है उसकी जो मिट्टी है उसे भी अच्छे तरीके से तैयार करना है। New virgin land required deep ploughing. जो नए सोयल है, ठीक है, जहाँ पे भी आप बाग लगा रहे हो, ठीक है, पहले वो नई मिट्टी है, उसकी आपको डीप प्लोविंग करनी है, गहरी जुताई करनी है, क्योंकि फल वृक्षों की जड़ें गहराई तक जाती हैं, इसलिए गहरी जुताई करनी है। By ploughing the land frequently the soil should be fine tilth. Ploughing के थ्रू मतलब बार बार दो तीन बार रिपीटली प्लोविंग करके उस मिट्टी को आपको भुरभुरा बना लेना है, ठीक है। फिर है लेआउट प्लान। अब लेआउट प्लान क्या होता है, एक तरीके से कह लो कि रेखांकन करना कि पौधा कौन सा पौधा कहाँ पे लगेगा, उसका रेखांकन करना। Marking the position of the plant in the field is called layout. जो पौधों की पोजीशन को का रेखांकन करना, मतलब कहाँ पे वो पौधा लगेगा फल वाला, उसे लेआउट कहा जाता है, ठीक है। The layout plan of orchard should be carefully prepared, preferably in consultation with horticulturist. जो लेआउट प्लान है उसे बहुत ही सावधानी पूर्वक बनाया जाना चाहिए, और अगर ज़रूरत पड़े तो जो हॉर्टिकल्चरिस्ट है, ठीक है, उसका कंसल्टेंसी या उससे कह लो कि आ, इसके बारे में पूछना चाहिए, उसी से सलाह लेके उस ऑर्चार्ड का जो लेआउट है वो तैयार करना चाहिए। कि भाई मान लो कि मेरे पास एक बाग लगाना है मुझे, तो मैं एक किसान हूँ, किसान अपने हिसाब से वो लगा तो देगा बाग, पौधे लगा देगा, पर अगर वो किसी हॉर्टिकल्चरिस्ट से पूछेगा तो वो उसको ज़्यादा अच्छी सलाह देगा कि आपकी ज़मीन इस प्रकार से उर्वरक शक्ति है, इस हिसाब से आपका स्लोप है मिट्टी का, इस प्रकार की मिट्टी है, तो आप इस प्रकार की जो लेआउट प्लान है इसको अडॉप्ट करो। जैसे कोई हेक्सागोनल किसी जगह पे आप यूज़ कर सकते हो, किसी जगह पे आप स्क्वायर यूज़ कर सकते हो, मतलब वो एक आपको अच्छी राय देगा। तो हमेशा जब भी आप ऑर्चार्ड लगाओ तो जो भी हॉर्टिकल्चरिस्ट है कंसल्टेंसी उससे लो। फिर orchard layout plan includes planning plan provision for garden paths, roads, irrigation, drains and farm buildings. Orchard layout जो प्लान है उसमें जो भी प्लानिंग प्रोविजंस प्रावधान रखे जाते हैं उनमें गार्डन पथ्स जो रास्ते हैं, जहाँ उनके अंदर जो सड़कें हैं, जहाँ वो सिंचाई की जो चैनल्स, जहाँ फिर ड्रेन सिस्टम है, जहाँ फिर फार्म बिल्डिंग है, उनका प्रावधान होना चाहिए। मतलब आपने जो लेआउट तैयार किया है उसके अंदर सड़कें भी होनी चाहिए, गार्डन के अंदर जाने के लिए रास्ते भी होने चाहिए, सिंचाई के जो नालियाँ बनानी है आपको वो भी उसमें होनी चाहिए, इंक्लूड होनी चाहिए। मतलब उस ड्रा के अंदर जो कह लो कि जो आपने प्लान तैयार किया, लेआउट तैयार किया उसके अंदर। A sketch of the proposed orchard should be prepared before starting actual planting. एक स्केच, एक कह लो कि पेपर के ऊपर एक स्केच उसका ड्रॉ कर लेना चाहिए। अगर अपने जब आ, किसी भी ऑर्चार्ड की प्लांटिंग करना स्टार्ट करते हैं उससे पहले उसको एक स्केच के रूप में बना लेना चाहिए, ठीक है, जिससे अपने को पता रहे कि इस जगह पे अपने को इस चीज़ को लगाना है, बिल्डिंग बनानी है, जहाँ अपने कोई शेड बनाना है उसके अंदर, जहाँ अपने कोई भी उसमें इरिगेशन चैनल, जहाँ सड़क बनानी है, तो वो पहले से एक कागज़ के ऊपर ड्रॉ कर लेना चाहिए, स्केच तैयार कर लेना चाहिए उसका। फिर है मेथड्स ऑफ लेआउट। मेथड की लेआउट जो है उसकी विधि क्या है, मतलब कैसे लेआउट किया जाता है ऑर्चार्ड का। अब अपने एक मैं सिंपल सी बात बताऊं तो अपने अगर खुद लेआउट करने की कोशिश करते हैं तो एक जो किसान है या जिसको ज़्यादा नॉलेज नहीं है, ठीक है, वैसे तो आजकल किसान बहुत ही फॉरवर्ड है, मतलब उनको बहुत नॉलेज रहती है, पर फिर भी अगर अपने ग्राउंड भी बनाना चाहें, कबड्डी का मान लो या फिर भी क्रिकेट का, किसी के भी ग्राउंड की अपने बिल्कुल स्क्वायर लाइन, ये कह लो कि एक स्क्वायर जैसा एक बनाना चाहें तो भी अपने सीधी लाइन नहीं खींच सकते, ठीक है। तो सीधी लाइनें, पौधे एक ही लाइन में लगें, इसके लिए जो इसका विधि है उसकी नॉलेज होनी आवश्यक है। मतलब उसके बारे में पता होना चाहिए कि मैं किस प्रकार से पौधों को एक बिल्कुल एक सीधी लाइन में लगाऊं, ठीक है, किस प्रकार से उसका लेआउट तैयार करूं। तो जो लेआउट तैयार किया जाता है according to the square system of of for planting orchard, a base line is first established and along this line the position of the tree is marked by laying wooden stick in the ground.
इसके अलावा जो एक अपने मैं जो अभी सिंपल मेथड बता रहा हूँ कि एक स्क्वायर मेथड के हिसाब से अगर अपने ऑर्चार्ड की प्लांटिंग करते हैं तो उसके लिए सबसे पहले एक बेस लाइन लेने की आवश्यकता होती है, एक आधार रेखा ली जाती है, ठीक है। आधार रेखा लेना बहुत ही आसान होता है, आधार रेखा में कोई खास सोचने वाली बात नहीं होती, एक साइड में एक आधार रेखा सीधी ले ली जाती है, ठीक है, एक आधार रेखा ले ली, अब उसके हिसाब से पूरी प्लांटिंग की जाती है। Another baseline is marked at right angle to the first baseline, then with the help of carpenter square or a cross staff on the outer uh, other side of the field. मतलब एक साइड तो आपने लगा ली आधार लाइन, ठीक है, दूसरी साइड जो उसके ऊपर आप सीधा लंब डालोगे, मतलब वो 90 डिग्री का होगा तो ही आपकी प्लांटिंग बिल्कुल स्क्वायर के हिसाब से होगी, मतलब दूसरे साइड वाली आधार लाइन, ठीक है, जो साइडों वाली होंगी, अपोजिट वाली नहीं, जो साइडों वाली रहेंगी, वो आधार लाइन आपको लेनी है, एक लाइन बनानी है। उसके लिए आप जहाँ तो कारपेंटर स्क्वायर यूज करोगे, आगे पिक्चर है मैं दिखा दूंगा कैसा होता है, या फिर आप क्रॉस स्टाफ का यूज करोगे इस आधार रेखा को बनाने के लिए। एक और भी मेथड होता है, a right angle can also be draw with the help of measuring tape. और एक अच्छा जा कह लो कि एक जो बिल्कुल एक्यूरेट एंगल आप जो 90 डिग्री के कोण पे आपने दूसरी आधार लाइन बनानी है, वो आप मेजरिंग टेप जो होती है जिसको फीता कहते हैं उससे भी तैयार कर सकते हो। इसके लिए आप पाइथागोरियन प्रमेय जो होती है उसका यूज कर सकते हो, ठीक है। One end of the tape is fixed at a distance of 3 meter from the corner of the first line and then the tape is extended to a distance of 4 meter along the second baseline, ठीक है। फिर a diagonal distance between these two points should be 5 meters। अब मैं आपको ये चीज़ समझाऊं तो ये वैसे कारपेंटर स्क्वायर होता है, ठीक है, आपने देखा होगा वैसे कई बार जो दर्जी टेलर रहते हैं उनके पास भी रहता है, और ये कारपेंटर स्क्वायर होता है। किसी भी चीज़ जो काटनी होती है लकड़ी या कुछ भी, उसको बिल्कुल एक्यूरेट काटने के लिए एक राइट एंगल पे, ठीक है। तो कारपेंटर स्क्वायर यहाँ पे रखा जाएगा, ठीक है। आप सीधी बेस लाइन दूसरी बेस लाइन ले सकते हो, इस साइड रखेंगे तो एक सीधी बेस लाइन इस साइड भी बन जाएगी, ठीक है। या तो इससे बना लोगे, नहीं तो क्या करोगे, जो मेजरिंग टेप टेप होती है, फीता होता है, उसे क्या करोगे, पहले बेस लाइन पे या तो 3 मीटर इस बेस लाइन पे पकड़ लोगे जो आपने पहली आधार रेखा मारी है, पहली आधार रेखा तो आप सीधी ले सकते हो, कैसे भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जो भी आपकी बाड़ है उससे आधी दूरी से नाप लेना, मतलब जितनी भी आपको प्लांटेशन की दूरी रखनी है उसकी हाफ दूरी पे एक बेस लाइन लेनी होती है। तो ये मान लो कि ये एक आधार रेखा है, तो इससे अपने को आधी दूरी पे प्लांटिंग इस पे फीता लगाएंगे, यहाँ पे एक पॉइंट लगा देंगे, इस साइड से भी लगाएंगे, एक यहाँ पे पॉइंट लगा के फिर उसे रस्सी खींच देंगे या फिर वहाँ पे एक लाइन खींच देंगे, ठीक है। और इसी पे अपने प्लांटिंग की जो भी दूरी है, जैसे 8 मीटर है या 6 मीटर है, वहाँ पे भी अपने एक एक स्टिक जो होती है, आ, कहते हो छड़ियाँ, ठीक है, बांस की जो छटियाँ छटियाँ रहती हैं उनको लगा देंगे।
फिर अब अपने को सेकंड बेस लाइन लेनी है तो मेजरिंग टेप को क्या करेंगे, यहाँ से चार मीटर की दूरी पे पकड़ेंगे, ठीक है। यहाँ से ये मैन खड़ा जो खड़ा हुआ है, ठीक है, आदमी, उसे वो पकड़ रहेगा एक फीता, उसे यहाँ पे एक और कॉर्नर पे खड़ा हुआ होगा, वो चार मीटर पे पकड़ के फिर उसको तीन मीटर इस साइड, ठीक है, जिस बेस लाइन को अपने तैयार करना है उस लाइन के ऊपर एक मैन और खड़ा हुआ होगा, मतलब तीन आदमियों की जरूरत होती है वैसे जनरली इसके लिए, ठीक है। एक इस कॉर्नर पे, एक इस कॉर्नर पे, एक इस कॉर्नर पे, मतलब पहले चार फिर तीन मीटर पे पकड़ेगा, फिर तीन मीटर से पकड़ने के बाद उस फीते को वापस वो बारह तक, ठीक है, बारह तक लेके जाएगा, बारह मीटर तक। वो यहाँ पे जितने भी, भी यानी कि जो भी चार मीटर का को पॉइंट था वहां पे ले जाके वो पकड़ लेगा। तो आपका ये वाली जो चीज़ है बिल्कुल एक्यूरेट नब्बे डिग्री का कोण बन जाएगा यहाँ पे, और ये बिल्कुल सीधी लाइन में मिल जाएगी आपको। और इसके ऊपर आप आगे इस साइड भी आप ऐसे ही करो, ठीक है, और आप हर प्लांट के लिए भी आप ऐसे कर सकते हो, नहीं तो आपके पास एक सीधी लाइन होगी, उसके आप हिसाब से आप उस पर पॉइंट डिसाइड कर लोगे, इस जगह पे मुझे प्लांटिंग करनी है, छः मीटर हो गया, फिर उस बेस लाइन पे, और उधर भी वैसे ही, और वहाँ पे आप रस्सी पकड़ के या फीता सीधा पकड़ के उस पर आप स्टिक्स लगाते जाओगे, इस जगह पे छः मीटर हो रहा है या आठ मीटर हो रहा है प्लांट, वहाँ पे स्टिक्स लगा दोगे, ठीक है। तो इस सारे इसके अंदर यही चीज़ बताई हुई है। फिर नेक्स्ट है अपने जो मेथड्स कौन कौन से हैं जिनको अपने प्लांटिंग की जाती है, जो भी लेआउट प्लान होते हैं। जैसे Square system है पहला, आयता सॉरी वर्गाकार विधि जिसको कहते हैं, जिसमें प्लांट टू प्लांट और रो टू रो डिस्टेंस बिल्कुल सेम रहता है। In this system in trees is planted at each corner of square. इस विधि के अंदर, इस सिस्टम के अंदर जो पौधे होते हैं, ठीक है, वो एक स्क्वायर के चारों कॉर्नर पे लगाए जाएंगे, ठीक है, एक स्क्वायर यानी कि एक वर्ग के चार कोनों पे लगाए जाएंगे। एक वर्ग है तो इसका मतलब है कि पौधे से पौधे की दूरी और लाइन से लाइन की दूरी बिल्कुल सेम रहेगी, ठीक है, ये चीज और ये चीज बिल्कुल सेम रहेगी। The distance between row to row and plant to plant is the same. इसके अंदर जो रो टू रो और प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस होता है वो सेम रहता है। मेरिट्स एंड डीमेरिट्स, इसके लाभ क्या है और हानियां क्या हैं। The most used and simplest system of layout, most मतलब सबसे ज़्यादा यूज किया जाने वाला और सबसे आसान विधि है लेआउट की है, क्योंकि एक स्क्वायर बनाना है अपने को, इसमें कोई अलग से कोई आपको भुजा नहीं लेनी, जहाँ आपको अलग से कोई दूरी नहीं लेनी, एक ही दूरी पे आपको प्लांटिंग करनी है। Possibility of conducting interculture operation in both direction in the biggest advantage of this system, कि भाई इसमें इंटरकल्चर ऑपरेशन, जैसे आपको गुड़ाई करनी है पौधों के आसपास, या आपने इसके अंदर कोई इंटरक्रॉप लेनी है, तो वो आप आसानी से कर सकते हो, दोनों डायरेक्शन के अंदर कर सकते हो। यानी कि इसके अंदर आप आराम से कोई ट्रैक्टर है या फिर आपका कोई रोटोवेटर या कुछ भी मशीनरी आप आराम से इस फील्ड के अंदर घुमा सकते हो, इस साइड से भी और इस साइड से भी, ठीक है, क्योंकि पौधे एक ही दूरी पे लगे हुए हैं और बीच में डिस्टेंस काफी बच जाता है।
नेक्स्ट है the major disadvantage of this system is that lot of space is wasted in the centre of each square. और इसकी एक डिसएडवांटेज भी है कि जो चार पौधे लगे रहते हैं उसके बीच में एक गैप स्पेस बच जाता है, ठीक है, जो कह लो कि वेस्ट हो जाता है अपना। भाई अपने इस तरीके से प्लांटिंग करते हैं तो बीच में एक जगह बच जाती है, ठीक है, जो वेस्ट में चली जाती है। फिर नेक्स्ट है rectangular system, आयताकार विधि। ठीक, आयताकार विधि में similar to the square system, जो इसमें प्लांटिंग की जाती है बिल्कुल Square system की तरह ही की जाती है, कोई अलग नहीं है, except that the spacing between the plant in the row and the spacing between the rows are not the same but different. मतलब इनके अंदर जो पौधों से पौधे की दूरी होती है और लाइन से लाइन की दूरी होती है वो डिफरेंट होती है। लाइन से लाइन की दूरी जो होती है वो ज़्यादा रहती है पौधे से पौधे की जो तुलना में जो दूरी रहती है उसकी तुलना में, ठीक है। मतलब एक लाइन, ये वाली लाइन है एक, फिर दूसरी लाइन, फिर तीसरी लाइन, ये तो ज़्यादा है, और पौधे से पौधे की दूरी देखे वो कम है। तो चार पौधे जो लगे रहते हैं वो एक आयत के ऊपर लगे हुए रहते हैं, ठीक है। Row to row distance is greater than a plant to plant distance in a row. याद रखना जो आयताकार विधि होती है इसमें रो टू रो डिस्टेंस ज्यादा होता है पौधे से पौधे की या प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस की तुलना में। मेरिट्स एंड डीमेरिट्स, इसके लाभ क्या है और हानियां क्या है। It has almost all the advantage of square system but cultivation is somewhat difficult specially when trees are fully grown. मतलब सब कुछ एडवांटेज आपको Square system जैसे ही मिल जाएंगे, क्योंकि इसमें भी आप इंटरकल्चर ऑपरेशन कर सकते हो, क्योंकि एक लाइन के अंदर पौधे लगे हुए हैं, ठीक है। आराम से आप इसके अंदर कोई भी चीज़ जैसे मशीनरी है उसको आप आराम से चला सकते हो, कोई इंटरकल्चर ले सकते हो, इंटरकल इंटरक्रॉप ले सकते हो, ठीक है। पर हाँ, जब ये पेड़ ज़्यादा बड़े हो जाएंगे तो जो रो टू रो सॉरी जो प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस होगा बिल्कुल एक जैसे प्लांट सट जाएंगे और ये एक लाइन के अंदर बन जाएगी। मतलब पौधे के अंदर आप एक डायरेक्शन के अंदर तो आप कल्टीवेशन कर पाओगे, इंटरकल्चर ऑपरेशन कर पाओगे, पर दूसरी डायरेक्शन में करना थोड़ा डिफिकल्ट होगा, स्पेसिंग आपके पास कम रह जाएगी। नेक्स्ट है क्यूनिक्स और filler system. It is also known as filler और डायगोनल सिस्टम। इसे फिलर भी कह देते हैं, क्विनिक्स मतलब पंचभुजाकार विधि भी कह देते हैं, ठीक है, पूरक पौधा जो होता है जब पूरक विधि भी कह देते हैं इसे। It is a modification of square system of layout that utilize the empty space in the centre of each square by planting another plant called filler tree. मतलब इसका एक कह लो कि जो Square system है, वर्गाकार विधि है उसका एक रूपांतरित टाइप है, ठीक है, क्योंकि इसमें एक जो बीच में मैं स्पेसिंग बता रहा था कि उसमें एक स्पेस वेस्ट हो जाता है जो बीच में रह जाता है सेंटर के अंदर, ठीक है, जहाँ पे जैसे चार पौधे लगे हुए हैं, ठीक है, ये एक स्क्वायर बना रहे हैं और जो बीच वाला जगह है ये कह लो कि वेस्ट हो रही थी अपनी जगह, क्योंकि पौधे तो ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ तक ग्रो करेंगे, ये यहाँ तक यहाँ तक गोलाई में लेंगे चले जाएंगे, चारों चारों पौधे अपनी अपनी गोलाई में ग्रोथ करेंगे, पर बीच वाली जगह जो खाली पड़ी रहेगी तो वहां पे अपने एक एडिशनल प्लांट, पूरक पौधा लगाते हैं, फिलर प्लांट लगाते हैं, ठीक है। Usually the filler tree will be precocious and short duration. जो फिलर ट्री होता है वो छोटी आयु का कह लो, अल्प आयु कह लो, अल्पायु होता है और कम अवधि वाला होता है, and not of the same type as the as one planted at the corner of the square. मतलब जो भी पौधा सेंटर में लगाया जाता है, फिलर ट्री लगाया जाता है, वो सेम नहीं होता, वो पौधा अलग स्पीसीज का होता है, ठीक है, अलग चीज की होता है, शॉर्ट ड्यूरेशन वाला होता है। जैसे गुआवा, फालसा, बेर, पपाया, पीच, किन्नू और इम्पोर्टेंट फिलर ट्रीज। मतलब जैसे मान लो कि आपने आम का बाग लगाया, वहां पे आप बीच में एक पपाया का पौधा या ऐसा ही एक और पौधा प्लांट कर सकते हो जो शॉर्ट ड्यूरेशन वाला हो, जल्दी फलन में आ जाए और दो तीन साल तक फल दे, उसके बाद अपने उसको निकाल देंगे, क्योंकि जो मेन अपने प्लांटिंग है जो स्क्वायर मेथड से की हुई है वो फल वाला वृक्ष उस टाइम तक काफ़ी ग्रोथ कर चुका होगा, बड़ा हो चुका होगा और वो फलन में आ जाएगा। मतलब अपने इसमें एक एडवांटेज ये भी है कि अपने जब बाग शुरुआत में अपने प्लांटिंग करते हैं तो फलन में नहीं होता, अपने को उपज नहीं मिल रही होती, उस समय अपने एक एडिशनल जो शॉर्ट ड्यूरेशन वाला पौधा होता है उसको लगा के इनकम प्राप्त कर सकते हैं। मतलब अपने ऐसे नहीं कि भाई चार पाँच साल बाद फल देना स्टार्ट करेगा तब तक अपने को इनकम मिलनी स्टार्ट होगी, ऐसा नहीं, अपने दूसरे साल या तीसरे साल भी फलन ले सकते हैं, उपज अपने को जल्दी मिल जाएगी और उस पौधे को बाद में निकाल दिया जाता है। The filler tree is remove when the main fruit tree reach full height and begin to fruit bear. ठीक है, जो फिलर प्लांट होता है उसको निकाल देते हैं जब मेन जो फल वृक्ष होता है वो पूरी हाइट ले लेता है और फल देना स्टार्ट कर देता है। This method is followed when the distance between permanent tree is 8 meter or more और where the growth of permanent tree is very slow and fruiting take a long time like sapota, jackfruit. जो इस विधि का जो यूज किया जाता है जहाँ पे जो परमानेंट पौधे होते हैं उनमें स्पेसिंग 8 मीटर या इससे ज़्यादा रखी जाती है, ठीक है, या फिर ये कह लो कि जो मेन पौधा है वो धीरे धीरे ग्रोथ करता है और फलन के अंदर भी काफ़ी टाइम लेता है कि भाई फलन में जल्दी नहीं आता, छः सात साल बाद फलन देना स्टार्ट करेगा। तो उस समय जैसे सपोटा है, जैक फ्रूट है, कटहल है या आपका चीकू है, ऐसे जो फल वृक्ष है इनके अंदर फिलर प्लांट लगाए जाते हैं जो इनिशियल फसल दे देते हैं, शुरुआत में फसल वो दे देते हैं। और जैसे ही मेन जो चीकू वाला या जैक फ्रूट वाला फल वाला पौधा है बड़ा हो जाएगा, फल देना स्टार्ट कर देगा, उस टाइम उनको निकाल दिया जाता है। Merits and demerits. The main advantage of this system is that the plant population is about double than the square system. एक तो मेन एडवांटेज ये है कि इसमें जो प्लांट पॉपुलेशन होती है, पौधों की जो संख्या रहती है वो लगभग डबल हो जाती है स्क्वायर मेथड की तुलना में। इसमें जो अगर लेंथ वाइज भी ए रो के हिसाब से प्लांट काउंट किए जाए तो एक पौधा कम रहता है, ठीक है, मगर दस लगने हैं जहाँ पे, वहाँ पे नौ पौधे इसके सेंटर के अंदर लगेंगे। और विड्थ वाइज देखें तो भी दस पौधे अगर लगे हुए हैं तो उसमें नौ पौधे लगे हुए हैं, मतलब जस्ट डबल, लगभग डबल होते, पूरे डबल तो नहीं कहते, एक पौधा कम रहता है, तो डबल जैसे ही हो जाता है कि भाई डबल पौधे उसमें लग जाते हैं planting. The greatest disadvantage of this system is that it is difficult to carry out interculture operation and account of the filler tree. मतलब इसके डिसएडवांटेज ये है कि आप इसमें कृषि कार्य जो है, ठीक है, जैसे ये फिलर प्लांट है, अब बीच में फिलर प्लांट आ गया तो इसके कारण आप प्लांट जो इंटरकल्चर ऑपरेशन है, जैसे गुड़ाई करना है, निराई गुड़ाई करनी है, या इसके अंदर आपको और कोई लेग्यूम फसल लेनी है, वो आप नहीं ले सकते, ठीक है, किसी भी डायरेक्शन में नहीं ले सकते, थोड़ा डिफिकल्ट रहेगा। ऐसा नहीं है कि स्पेस नहीं होगा, शुरुआत में ये पौधे छोटे होंगे, शुरुआत में आप कर सकते हो, पर इन पौधों के कारण आप एक जो बड़े इक्विपमेंट रहते हैं वो सीधे नहीं चला सकते। आप जैसे मान लो कि आप चाहो कि ट्रैक्टर में सीधा निकाल लूंगा और मेरी जुताई जो भी अंदर करनी है फसल बोलूंगा, ऐसा नहीं हो पाएगा इसमें, क्योंकि इसमें एक फिलर प्लांट आपने लगा दिया है, इसीलिए। फिर है Hexagonal system, षटभुजाकार विधि। It is also called equilateral system. Equilateral मतलब समबाहु विधि भी इसको कह देते हैं। Sometimes a seventh tree is placed in the center of each hexagonal and then this is called the exceptional system. मतलब इसके अंदर कभी-कभी एक सातवां पौधा भी एक सेंटर में लगा देते हैं, जिसके कारण इसे सेप्चुअल विधि भी कह देते हैं। वैसे एक्चुअल में सेप्चुअल विधि भी कह सकते हो, क्योंकि ज़्यादातर नहीं, हमेशा ही एक पौधा सेंटर में रहता है, ठीक है। In this system trees are planted in each centre of the each corner of the equilateral triangle. जो इसमें प्लांटिंग की जाती है वो एक समबाहु त्रिभुज के ट्रायंगल के ऊपर पौधों की की जाती है, मतलब प्रत्येक कॉर्नर पे लगाई जाती हैं।
This system different from the square system in that the distance between row is less than the distance between the tree in a row, but the tree to tree distance remain the same in the six direction. मतलब इसमें कह लो कि जो रो का डिस्टेंस होता है ना वो कम होता है पौधे से पौधे के जो दूरी होती है उसकी तुलना में, मतलब रो का कम होगा और पौधे से पौधे की दूरी वो ज्यादा होगी, पर प्रत्येक पौधे से दूसरे पौधे की जो दूरी होगी बिल्कुल समान रहेगी। एक ट्रायंगल के ऊपर, एक समबाहु त्रिभुज के ऊपर लगे हुए हैं, इसलिए वो पौधा एक दूसरे पौधे की जो समान दूरी पे होगा। पर अगर उसको रो की तरीके से देखा जाए तो जो रो की डिस्टेंस है वो कम होगा और प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस थोड़ा ज्यादा रहेगा। अपने आगे पिक्चर में देखेंगे कैसे, ठीक है। This system is generally used in areas where land is expensive and very fertile and good availability of water. जो ये सिस्टम है जनरली सामान्यतः उन क्षेत्रों में जहाँ पे जो ज़मीन की कीमत बहुत ज़्यादा होती है, एक्सपेंसिव होता है और मिट्टी बहुत ज़्यादा उपजाऊ होती है और अच्छी मात्रा में पानी उपलब्ध होता है, वहाँ पे अडॉप्ट किया जाता है, ठीक है। जहाँ पे जैसे शहर के नज़दीक की कोई ज़मीन है, ठीक है, उन क्षेत्रों में या उन उस जगह पे इस विधि को यूज किया जाता है, क्योंकि इसमें लगभग 15% जो प्लांट है स्क्वायर मेथड की तुलना में ज़्यादा लगते हैं। आप ज़्यादा अच्छी तरीके से मिट्टी का या भूमि का यूटिलाइजेशन कर सकते हो, अधिक उपज प्राप्त कर सकते हो अधिक पौधे लगा के। फिर है मेरिट्स एंड डीमेरिट्स षटभुजाकार विधि की। ये देखो इस प्रकार पहले अपने देख लेते हैं, ठीक है। ये इससे, इससे और इसकी ये तीनों जो भुजाएं हैं त्रिभुज की बिल्कुल समान रहती हैं, तो ये पौधे से पौधे की जो दूरी रहती है बिल्कुल समान रहती है। पर एक चीज रहती है इसमें कि ये अगर अपने सीधा देखा जाए इस रो से दूसरी रो की ये दूरी कम है और ये पौधे से पौधे की जो सॉरी एक पौधे से दूसरे पौधे की दूरी है ये ज़्यादा है, ये कम है और ये ज़्यादा है, ठीक है। एक पौधा एक लाइन के अंदर लगे हुए पौधे हैं तो पौधे से पौधे की दूरी तो ज़्यादा है, और एक लाइन से दूसरी लाइन अगर काउंट करें, यहाँ बीच में सेंटर में ऐसे नहीं कि पौधे तक गन रहा हूँ, जो सीधा गिनेंगे तो ये दूरी कम रहती है, पर पौधे से पौधे की दूरी बिल्कुल समान दूरी पे पौधे स्थित होते हैं। एक तीन पौधे मिलकर एक जो इक्विलेटरल ट्रायंगल का निर्माण करते हैं, समबाहु त्रिभुज का निर्माण करते हैं, ठीक है। This system permits cultivation in three direction. जो ये सिस्टम है ये तीन डायरेक्शन के अंदर कल्टीवेशन करने को परमिट करता है, मतलब इस हिसाब से आप इसमें कल्टीवेशन आसा, आसानी से कर सकते हो, मतलब इंटरकल्चर ऑपरेशन कर सकते हो, पर फिर भी जगह कम रहती है प्लांट पॉपुलेशन ज़्यादा होने के कारण। The plants occupy the land fully without any waste in the square system. जैसे स्क्वायर मेथड के अंदर वेस्ट जगह रह जाती है उसकी तरह इसमें जगह वेस्ट नहीं रहती, क्योंकि पौधा एक दूसरे पौधे से बिल्कुल समान दूरी पे बैठा हुआ है और उसके चारों तरफ भी पेड़ गिरा हुआ है। अब स्क्वायर एक मैं और बता दूं, जैसे उसने सेप्चुअल सिस्टम कहा था, सेप्चुअल सिस्टम से मतलब ये देखो एक पौधा, दो पौधा, ठीक है, तीन, चार, पाँच और छः, ठीक है, फिर ये वापिस ये वाली जो चीज़ है ये छह पौधे मिलके एक षटभुजाकार विधि में लगे हुए हैं और बीच में एक सेंटर में एक पौधा लगा हुआ है, ठीक है, और हमेशा एक सेंटर में पौधा लगा हुआ होगा। मान लो कि ये वाली चीज मैं आगे चेंज करना चाहूँ तो देखो यहाँ से गया यहाँ पे, ठीक है, दो, तीन, चार, पाँच, छः, यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः पौधे मिलके एक षटभुज बन गया और बीच में एक पौधा फिर लगा हुआ है, मतलब हमेशा एक पौधा बीच में लगा रहेगा, इसलिए इसको सेप्चुअल विधि भी कह देते हैं। This system allow 15% more plants than the square system of planting, मतलब 15% पौधे इसमें ज़्यादा लगते हैं। याद रखना जो अपने एक पंचभुजाकार विधि है उसमें वर्गाकार विधि की तुलना में लगभग डबल पौधे लगते हैं और इसमें लगभग 15% पौधे मोर ज़्यादा लगते हैं। This system is not generally followed because this uh, it is difficult to adopt in practice in the field and intercultural uh, interculture in such garden is difficult to carry out. मतलब ये कह लो कि इसमें थोड़ा इसको लेआउट करना भी थोड़ा डिफिकल्ट होता है। जैसे आप एक आयताकार विधि या फिर एक वर्गाकार विधि से आप प्लांटिंग कर रहे हो तो वो थोड़ी आसान रहती है, पर इसमें आपको प्लांट की जो लेआउट करना है वो थोड़ा डिफिकल्ट रहता है, इसलिए इसको ज़्यादातर यूज़ नहीं किया जाता, ठीक है। और इंटरकल्चर ऑपरेशन भी थोड़े डिफिकल्ट रहते हैं, जगह कम रह जाती है पौधे से पौधे के बीच में। फिर है contour system. अब contour system क्या होता है? This system is generally adopt in hilly areas with high slope but it is similar to the square और rectangular system. मतलब जनरली जहाँ पे हिलीज एरिया, जो पहाड़ी क्षेत्र है, जहाँ पे जो भूमि की ढाल है, ठीक है, वो ज़्यादा होती है, उन क्षेत्रों में इसे अडॉप्ट किया जाता है। वहाँ पे इस प्रकार से प्लांटिंग की जाती है। जैसे कहते हैं ना कि सीढ़ी नुमा प्लांटिंग की हुई है या सीढ़ी नुमा वहाँ पे खेती की जाती है, फसल उगाई जाती है, सेम वैसे ही टेरेस बनाए जाते हैं। और टेरेस के ऊपर या तो जिस जिस हिसाब से आपको स्पेस उपलब्ध होता है, टेरेस ज़्यादा लंबा चौड़ा है तो वहाँ पे आप स्क्वायर के हिसाब से या रेक्टेंगुलर के हिसाब से प्लांटिंग करोगे, ठीक है। मान लो कि ये एक एक मैं इसमें पिक्चर में दिखाई दे रहा है पौधा, पर एक एक पौधा नहीं है, हो सकता है कि इसका ये थोड़ा और लंबा चौड़ा हो टेरेस, एक बिल्कुल प्लेन जगह बहुत ज़्यादा हो, तो यहाँ पे आप स्क्वायर के हिसाब से भी प्लांटिंग कर सकते हो। पर एक टेरेस होगा, फिर नीचे जाके फिर वही काट के फिर टेरेस बना हुआ होगा, तो वहां पे भी प्लांटिंग होगी। Under such conditions tree can be planted well in rows follow the contour of the soil with only a slight slope. हल्की सी स्लाइड के हिसाब से, मतलब ऐसा नहीं कि बिल्कुल बेंच स्लोप बनाना है आपको, मतलब खड़ा हुआ स्लोप नहीं बनाना, हाँ आपको हल्का सा ढाल भी देना है कि पानी वो नीचे भी चला जाए। और फिर जमीन काट लेनी है कि भाई इससे क्या होगा कि जो ऊपर से आपका बरसात का पानी आएगा वो यहाँ पे मतलब बह के नीचे जाएगा। जब पौधों को जहाँ सोयल इरोजन नहीं होगा, पौधे आपके नीचे से जड़ से उखड़ेंगे नहीं इरोजन के कारण, सोयल इरोजन के कारण। इसलिए इसमें टेरेस बनाए जाते हैं कि भी पौधे के लिए पर्याप्त जगह मिल जाए, बड़े वृक्ष को लगने के लिए पर्याप्त जगह मिल जाए, वो अच्छी तरीके से एस्टेब्लिश हो जाए और मिट्टी का कटाव रुक जाए, पानी रुक रुक के नीचे बहे। ठीक है। Irrigation and farming become easier this system reduce the chance of soil erosion. इसके अंदर जो सिंचाई है और जो खेती की जाती है वो आसान हो जाती है, क्योंकि इससे जो सोयल इरोजन के जो चांस रहते हैं वो कम हो जाते हैं, मिट्टी का जो कटाव होता है वो कम हो जाता है। एक ढाल के ऊपर आप सीधा पेड़ लगाओगे तो पेड़ एक, एक तो सीधा खड़ा रहेगा, जो उसमें से हो सकता है कि वहाँ पे पानी का बहाव ज़्यादा हो और वो पौधे फल वाले वृक्ष होंगे वो नीचे गिर जाएंगे। पर अगर आप कंटूर बनाओगे तो कंटूर में क्या होगा कि आप अलग से उसमें चैनल बना दोगे इरिगेशन के लिए, सिंचाई के लिए, ऊपर से जो पानी आ रहा है वो एक साइड से होके निकलेगा, आपके फल वृक्षों को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। In this system the layout is done like a square rectangular system. इसमें वही मैं जो कि जो स्पेसिंग है, मान लो कि ये कंटूर अगर ज़्यादा लंबा चौड़ा होता तो एक पौधा यहाँ तो एक अंदर और भी हो सकता था, ठीक है, अगर कंटूर ज़्यादा लंबा चौड़ा होता तो, तो आप इसमें स्क्वायर और रेक्टेंगुलर के हिसाब से भी प्लांटिंग कर सकते थे। इसमें जो मार्किंग करते हैं जनरली पहले नीचे की साइड से करना स्टार्ट करते हैं, फिर ऊपर की साइड प्लांटिंग का जो लेआउट है उससे किया जाता है। Bench terrace is also used where the slope is more than ten percent. और जो ये स्लोप है अगर दस प्रतिशत से ज़्यादा है वहाँ पे बेंच ट्रेस बनाए जाते हैं। बेंच टेरेस से मतलब जहाँ पे वहाँ पे स्लाइटली स्लोप दिया जाता है कंटूर के अंदर तो, और बेंच टेरेस के अंदर बिल्कुल सीधे बनाए जाते हैं ये, जैसे खड़ा हुआ एक सीढ़ी हो, ठीक है, उसमें तो कंटूर के अंदर तो हल्का सा स्लोप दिया जाता है कि पानी नीचे धीरे धीरे बह के निकले, जैसे ये ढाल है। और अगर इसको मैं सीधा काट दूं जमीन तक और यहाँ तक फिर वापस से आ जाऊं, ठीक है, ये वाली ढाल दिखाई दे रही है ना, ये ढाल ना हो और सीधा हो ये, तो दो पौधे लग जाएंगे। तो जहाँ पे दस प्रतिशत से ज़्यादा स्लोप होता है वहाँ पे बेंच ट्रेस यूज किए जाते हैं ऐसे टेरेस, ठीक है। फिर एक और मेथड होता है Triangular system. एक्चुअल में वैसे इसका कोई अपने आप में अस्तित्व नहीं है, ठीक है, आप इसको Hexagonal system भी मान सकते हो, क्योंकि षटभुजाकार विधि सेम है, इसमें भी वही छह पौधे लगेंगे, एक दो, देखो एक दो तीन चार पाँच छः और एक बीच में सात। पर हाँ, इसमें आप अगर आयताकार विधि से प्लांटिंग कर रहे हो, मतलब मान लो कि एक जो एक लाइन से दूसरी लाइन की दूरी है वो थोड़ी ज़्यादा है, तो जो बीच वाला एक लाइन होगी, पौधा होगा, वो ज़्यादा दूरी पे होगा एक पौधे से पौधे की दूरी की तुलना में। ठीक है, थोड़ा बहुत स्पेसिंग का अंतर रहता है, वैसे अलग से कोई इसका वजूद नहीं है। हाँ, फिर भी कई बार क्या होता है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि Triangular system क्या है, तो in this system the trees are planted like a square system, मतलब जो प्लांटिंग की जाती है वो एक Square system के हिसाब से ही की जाती है, but alternate alternate row like second, fourth, fifth and so on planted are plants are planted in between the first, third, fifth and so the alternate rows. मतलब इसमें जो पहली, दूसरी, तीसरी ये रो है, इसके अंदर सेंटर में एक पौधा लगाया जाता है, कहने का मतलब ये है इसका। ठीक है, वैसे ही जैसे अपने पंचभुजाकार विधि में एक बीच में पौधा लगा देते हैं, या Hexagonal system में एक पौधा बीच में लगा हुआ रहता है, रो बनती है एक स्पेशल, सेम प्लांटिंग होती है। ठीक है, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि इसको कोई अलग से वजूद नहीं है। हाँ, पढ़ाने के लिए पढ़ाई जाती है कि ये विधि भी होती है। This system provide more open space for trees and for interculture intercropping, और ये ज़्यादा स्पेस प्रोवाइड करता है इंटरक्रॉपिंग के लिए और इंटरकल्चर जो ऑपरेशंस रहते हैं उनके लिए। ठीक है, अगर आयताकार विधि से किया जाता है, अगर ये स्क्वायर बना के उसके बाद उसके अंदर एक सेंटर में प्लांट लगाते हैं तो ये पंचभुजाकार विधि बन जाती है, तो इसीलिए इसको अलग से नहीं जाना जाता। Thank you.